Shashi Ranjan में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग सिंह राशि अक्टूबर 2024 कैसा रहेगा, इसी की आज हम लोग चर्चा करेंगे। आपकी यह जन्म राशि आपके चंद्र राशि पर आधारित है। अगर आपकी राशि सिंह है तो अक्टूबर का महीना बेहद ही महत्वपूर्ण और खास है। अक्टूबर के महीने में ग्रहों का गोचर इस प्रकार है। केतु, सूर्य, बुध आपके द्वितीय भाव से, शुक्र आपके तृतीय भाव से, शनि आपके सप्तम भाव से, राहु अष्टम भाव से और मंगल एकादश भाव से और गुरु दशम भाव से गोचर करने जा रहे हैं। सबसे पहले अगर स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य आपके प्रथम भाव लगन से देखा जाता है और आपके राशि के स्वामी सूर्य द्वितीय भाव से गोचर कर रहे हैं, अच्छे भाव से गोचर कर रहे हैं, लेकिन केतु और बुध के साथ बैठे हुए हैं और सत्रह अक्टूबर तक ही हैं, उसके बाद तृतीय भाव में आ जाएँगे। और सूर्य पर मंगल की भी दृष्टि पड़ रही है, गुरु की भी दृष्टि पड़ रही है और राहु की भी दृष्टि पड़ रही है। तो स्वास्थ्य तो आपका उत्तम रहेगा, लेकिन सत्रह अक्टूबर के जब बाद जब सूर्य आ जाएँगे तृतीय भाव में, तब थोड़ी भाग दौड़ आपको होगी, थोड़ी सी टेंशन होगी, कहीं यात्रा के योग बन बन सकते हैं, तो थोड़ी सी मानसिक तनाव आपको हो सकती है, तो जिसके कारण से थोड़ी सी आपका ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है, पेट संबंधित, आंख संबंधित कुछ समस्याएँ हो सकती हैं, लेकिन स्वास्थ्य लगभग आपका उत्तम रहेगा, इम्यूनिटी सिस्टम आपकी स्ट्रांग रहेगी। अगर संतान की बात करें तो संतान पंचम भाव से देखा जाता है और पंचम भाव के स्वामी गुरु दसम भाव से गोचर कर रहे हैं, तो संतान को लेकर आप अस्वस्थ रहेंगे। गुरु अच्छे भाव से गोचर कर रहे हैं, केंद्र से कर रहे हैं, किसी तरह की कोई आपको संतान को लेकर आप चिंतित नहीं हो सकते हैं। तो संतान से आपको सेटिस्फैक्शन होगा, चाहेंगे कि मैं संतान अच्छा करें, उसके लिए प्रयासरत भी रहेंगे और इसके परिणाम भी अच्छे मिलेंगे। अगर जो विद्यार्थी वर्ग हैं, जो शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं, उनके लिए भी पंचम भाव देखा जाता है। वे सोचते तो हैं कि हम पढ़ेंगे, हम अच्छा करें, हम ये करें, लेकिन गुरु जो बैठे हुए हैं शत्रु राशि में, तो ये थोड़ा सा व्यवधान डालते हैं, आपके सोचे हुए काम को करने में नहीं देते हैं और डिले करते हैं, लेकिन आप चाह तो रहे हैं लेकिन हो नहीं पा रहा है। इसका आप थोड़ा सा ख्याल करें। प्रेम संबंध की बात करें तो ये भी पंचम भाव से देखा जाता है और पंचम भाव के स्वामी गुरु और आपके राशि के स्वामी सूर्य, गुरु की पांचवी दृष्टि आपके सूर्य पर पड़ रही है। तो प्रेम संबंध तो अच्छा रहेगा, थोड़ी सी नोक झोंक हो सकती है। आपके जो लाइफ पार्टनर हैं वो जैसे आप प्रेम कर रहे हैं तो वो थोड़े से उनका मिजाज थोड़ा सा मूडी हो सकता है, लेकिन प्रेम संबंध रहेगा। आपका दिमाग कहीं और भटक सकता है, लेकिन प्रेम संबंध बना रहेगा। वैवाहिक जीवन की बात करें तो वैवाहिक जीवन आपके सप्तम भाव से देखा जाता है, जिसके स्वामी शनि आपके सप्तम भाव से ही गोचर कर रहे हैं, अपने ही राशि से गोचर कर रहे हैं, प्रिय राशि कुंभ राशि से कर रहे हैं, लेकिन वक्री हैं। तो वैवाहिक जीवन लगभग ठीक ठाक रहेगा, क्योंकि आपके राशि के स्वामी सूर्य और शनि के बीच शनि की अष्टम का संबंध बन रहा है, तो थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है, हल्की फुल्की नोकझोंक, लेकिन अच्छा रहेगा वैवाहिक जीवन। और अगर लाइफ पार्टनर का स्वास्थ्य भी आपका उत्तम रहेगा और कोई काम कर रहे हैं तो उसमें भी उनकी आगे प्रमोशन व्यापार में वृद्धि हो सकती है। अगर भाग्य की बात करें तो भाग्य आपके पंचम भाव नवम भाव से देखा जाता है और नवम भाव के स्वामी मंगल एकादश भाव से गोचर कर रहे हैं, तो आपका भाग्य का तो पूरा साथ मिल रहा है। भाग्य तो अच्छा है, जो भी काम करेंगे उसमें भाग्य का साथ पूरा मिल रहा है। और कैरियर के स्वामी आपके शुक्र भी तृतीय भाव से गोचर कर रहे हैं तेरह अक्टूबर तक, तो कैरियर को लेकर भी बहुत समय अति उत्तम है। हो सकता है कि अगर आपका प्रमोशन का योग हो, सैलरी बढ़ सकती है, माने कैरियर सम, कैरियर को लेकर बहुत ही अच्छा समय अक्टूबर के महीना में रहेगा, खासकर तेरह अक्टूबर तक। और तेरह अक्टूबर के बाद जब शुक्र आ जाएंगे आपके चतुर्थ भाव में, उनकी सातवीं दृष्टि करियर पर बढ़ेगी। आप नौकरी बदलना भी चाहेंगे लेकिन नौकरी बदल नहीं पाएंगे, उसी में आपकी तरक्की मिलेगी और आप उसे संतुष्ट रहेंगे।
अगर लाभ और इच्छा की बात करें तो वो एकादश भाव से देखा जाता है और एकादश भाव के स्वामी बुध द्वितीय भाव से गोचर कर रहे हैं। तो लाभ होगा क्योंकि भाग्य का साथ मिल रहा है, इनकम भी आपकी रहेगी, क्योंकि धन के भाव के स्वामी बुध धन भाव में ही है तो धन का आगमन भी होगा, लाभ भी होगा, करियर भी होगा, प्रमोशन भी हो सकता है, इंक्रीमेंट भी हो सकती है। तो लाभ और इच्छा की पूर्ति अक्टूबर के महीने 20 अक्टूबर से पहले होने जा रही है। लेकिन 20 अक्टूबर के बाद जब मंगल नीच के हो जाएंगे और त्रिक भाव में चले जाएंगे, द्वादश भाव में, तब थोड़ी सी खर्चे बढ़ जाएंगे, थोड़ी परेशानियां होंगी, जिससे कारण आपको बचत में थोड़ी सी दिक्कतें आएंगी। और माता के स्वास्थ्य और माता के सुख की बात करें तो चतुर्थ भाव से देखा जाता है, जिसके स्वामी मंगल 20 अक्टूबर तक आपके एकादश भाव से में है। बीस, 20 अक्टूबर तक का समय तो अच्छा है, माता का स्वास्थ्य उत्तम रहेगा, माता का सुख भी आपको प्राप्त मिलेगा। भूमि वाहन अगर लेना चाहते हैं तो सोच सकते हैं, लेकिन अपने कुंडली का एक बार विवेचन करा कर ही इस पर कोई बड़ा इन्वेस्टमेंट करना हो तो आप उस पर ध्यान दें। अगर आप शेयर, म्यूचुअल फंड इत्यादि में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं 20 अक्टूबर से पहले। जो भी थोड़ी बहुत परेशानी है उसे निजात पाने के लिए आप सूर्य देव को सुबह उगते हुए सूर्य को जल दें और हनुमान चालीसा का डेली पाठ करें और मंगल के बीज मंत्र का 108 बार जाप करें तो आपकी परेशानियों में कमी देखने को मिलेगी। कृपया आप लोगों से अनुरोध है, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। जो भी आगे वीडियो बने उसकी नोटिफिकेशन आप तक तो पहुंच सके और आप ज़्यादा से ज़्यादा लाभान्वित ले सकें। इसी के साथ मैं अपने वक्तव्य पर विराम लगाता हूं। धन्यवाद।